सो हरे कृष्णा ट्रेडर, आज मैं आपके सामने इस चार्ट की एक एक कैंडल को रीड करूंगा और एक एक कैंडल का डीप psychology को बताऊंगा। आज मैं हर वीडियो की तरह इस वीडियो में आपसे एक कमिटमेंट करता हूं कि इस वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज दूंगा, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा इस वीडियो में। तो अगर आप ट्रेडिंग को लेकर सीरियस हो तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना, आपको इस वीडियो में बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं। तो देखो, मैं हमेशा बताता हूँ कि जब भी मार्केट में आओ तो सबसे पहले मार्केट के स्ट्रक्चर को देखो कि मार्केट कहाँ से जा रहा है। तो, तो पीछे से मार्केट कुछ इस तरीके से लोअर लो लोअर हाई बना रहे हैं, लोअर लो लोअर हाई, ठीक है, यानी कि मार्केट अभी डाउन ट्रेंड में है। अब ये था लोअर हाई और यहां से मार्केट गया लोअर लो बनाने, ठीक है। तो हम लोग यहां से मार्केट को रीड करेंगे। अब यहां पे एक स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल आया, लेकिन यहां पे एक सपोर्ट है, तो यहां पे हम लोग वेट करेंगे। अब सपोर्ट से एक वीक ग्रीन कैंडल आया, एक वीक ग्रीन तो है लेकिन इस ग्रीन कैंडल ने स्विंग लो भी नहीं बनाया है, स्विंग लो नहीं बनाया, यानी कि ये कैंडल वीक तो हुए हैं। बायर्स वीक क्यों हुए? क्योंकि बायर्स को लगा अब मार्केट को यहां से नीचे जाना चाहिए लोअर लो बनाने के लिए, इसलिए बायर ने अपना यहां पे वीकनेस दिखा दिया। लेकिन इसने वीकनेस तो दिखाया लेकिन इसने स्विंग लो नहीं बनाया। तो ये स्विंग लो मुझे नहीं बनाया तो ये मुझे क्या दर्शा रही है कि यहाँ पे सेलर भी इंटरेस्टेड नहीं है, तभी तो इसने ज्यादा लो नहीं बनाया। ये जो लास्ट कैंडल में, इस कैंडल में सेलर ने यहां तक ट्राई किया था इस प्राइस तक, लेकिन इस कैंडल में सेलर ने उससे नीचे ट्राई किया ही नहीं, यानी कि सेलर उससे नीचे जाने का कोशिश किए ही नहीं। बायर तो वीक हुए लेकिन सेलर भी इंटरेस्टेड नहीं है। तो ऐसे में हम लोग अब वेट करेंगे कंफर्मेशन की। अगर नेक्स्ट पैसे बायर आते हैं तो यानी कि अब चांसेस है ऊपर जाने की चांसेस है, और अगर ऐसे सेलर इंगल्फ कर देते तो चांसेस है अब, इसका मतलब यह है कि बायर्स के वीकनेस को देख के सेलर आ गए और सेलर अब चाहते हैं चलो मार्केट को नीचे ले जाते हैं, ठीक है। लेकिन क्या हुआ, सेलर खुद से वीक होकर आ गए और अभी भी इसी सपोर्ट लेवल पे क्लोज दे रहे हैं। लेकिन अभी भी हम लोग यहाँ पे वेट करेंगे क्योंकि मेजर हमारा डाउन है और प्लस सेलर यहाँ पे बायर से स्ट्रांग है, तो हम लोग रिवर्स की भी ट्रेड नहीं कर सकते अभी, तो यहाँ पे वेट करेंगे। अगेन बायर आ गए तो देखो यहाँ पे एक तरह से आप कह सकते हो हल्का थोड़ा सा टाइम के लिए यहाँ पे मार्केट स्टक हो गया है। स्टक मार्केट का मैं आपको लॉजिक बताता हूँ। अगर मार्केट ऐसे स्टक हो जाए या फिर दो लेवल के बीच आप कई बार देखते होगे ऐसे रेंजिंग हो जाता है मार्केट, कई बार ऐसे दो लेवल है और उसके बीच में मार्केट क्या करता है, ऐसे रेंज हो जाता है, उसी के अंदर ऐसे चलते रहता है। तो इसमें क्या होता है, इसको कह सकते हो मार्केट का ये डिस, डिसाइडिंग फेज है। मार्केट यहाँ पे एक तुम कह सकते हो डिसाइड कर रहा होता है कि मुझे ऊपर जाना है या नीचे जाना है। जिस भी तरफ मार्केट ब्रेक होगा, ये आप हम देख लेना, अगर मार्केट ऊपर की तरफ ब्रेक होता है तो मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा, और अगर मार्केट नीचे की तरफ ब्रेक होता है तो नीचे की तरफ जाएगा। तो आप एक और ब्रेक होने का वेट करो, ठीक है, जब भी इस तरीके से मार्केट रेड ग्रीन होने लगे, स्टक होने लगे, ठीक है। तो यहां पे देखो सेलर स्ट्रांग हो गया है, लेकिन अभी भी ये लेवल ब्रेक नहीं हुआ है। अब देखो नेक्स्ट कैंडल ने लेवल ब्रेक किया, लेकिन सेलर यहाँ पे खुद से वीक हो गए। बायर से मिलाओ सेलर को, सेलर को पहले सेलर को खुद से मिलाओ, इस कैंडल को और इस कैंडल को मिलाओ, सेलर खुद से वीक हुए हैं, सिंपल है। अब सेलर ये कैंडल बायर से ही वीक हुए हैं, प्लस इसने इस लेवल को ब्रेक किया है, तो यानी कि यहां पे हम लोग वेट करेंगे क्योंकि हो सकता है यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट कैंडल आ जाए, क्योंकि लेवल ब्रेक हुआ तो अब कुछ भी हो सकता है, प्लस सेलर खुद से वीक भी हुए हैं, प्लस तो यहाँ पे वेट करेंगे। अब लेवल ब्रेक होते ही यहां पे बायर ने अपना वीकनेस दिखा दिया। अब ये कैंडल मुझे कंफर्म कर रहा है कि मार्केट अब नीचे जाएगा। स्टोरी को समझो, कैंडल के psychology को समझो कि यहाँ पे कैंडल में से क्या कहना चाह रहा है। सेलर पहले इस लेवल को ब्रेक किए, सेलर इस लेवल को ब्रेक किए। अगर ये फेक ब्रेकआउट होता तो बायर पता है क्या करते हैं, बायर यहाँ पे स्ट्रांगली आ जाते हैं, अगर ये फेक ब्रेकआउट होता तो, क्योंकि फेक ब्रेकआउट भी हो जाता है कई बार। लेकिन बायर ने देखा कि सेलर ब्रेक कर दिया, यानी कि सेलर इंटरेस्टेड है नीचे जाने में, तो बायर क्या कि बायर बोले चलो भाई अब सेलर को ग्रीन सिग्नल दे देते हैं नीचे आने के लिए। तो ग्रीन सिग्नल कैसे होगा, जब बायर हार मान लेंगे, और बायर हार कैसे मानेंगे, जब बायर अपना वीकनेस दिखा देंगे। तो इस कैंडल में इसलिए बायर अपना वीकनेस दिखा दिए, और प्लस देखोगे तो इस कैंडल ने स्विंग लो भी बनाया है, तो ये स्विंग लो भी साफ मुझे दिखा रहा है कि सेलर भी इंटरेस्टेड है, प्लस बायर ने भी वीकनेस दिखा दिया। तो ये 95% ये कह सकते हैं कि ये ग्रीन सिग्नल है मार्केट का नीचे जाने के लिए। तो इसलिए मैं इस पे डाउन की ट्रेड करूंगा, क्योंकि हमारा स्ट्रक्चर भी डाउन का है, सेलर ने नीचे की तरफ ब्रेक भी कर दिया, बायर ने अपना वीकनेस भी दिखा दिया लो बनाकर, तो इस पे मैं डाउन की ट्रेड करूंगा। ये हो गया मेरी पहली ट्रेड, ठीक है। अब देखो सेलर इतने स्ट्रांग होकर के आए, बायर को इनगल्फ कर दिए, बायर वीक हो गए, हमारा स्ट्रक्चर भी है लोअर लो लोअर हाई का, ऐसे अब लोअर लो जाना चाहिए बनने के लिए। तो नेक्स्ट पे हम क्या करेंगे, अगेन डाउन की ट्रेड करेंगे। नेक्स्ट पे मेरा हो गया अगेन डाउन की ट्रेड।
अब देखो इस कैंडल ने यहां तक लो बना दिया, बायर वीक है, स्ट्रक्चर लोअर लो का है, तो अगर यहां पे कोई लेवल नहीं है, मतलब कि यहां पे, यहां पे कहीं पे भी अगर कोई लेवल नहीं है तो नेक्स्ट पे हम अगेन ट्रेड करेंगे। इस पे मैंने ट्रेड कर दिया, तो ये हो गया मेरा तीन टू तीन, three back to back trade. अब देखो हम इसको हटाते पहले आपको दिखाते हैं। अब देखो सेलर को देखो कंटिन्यूअसली तीन कैंडल में वीक हो रहे हैं, और प्लस देखो ये सेलर कुछ ज्यादा ही वीक हो चुका है, और देखो ये सेलर, ये सेलर इस लो को भी ब्रेक नहीं कर पाए। इस लो पे कौन बैठा हुआ है, इस ये जो सेलर का कैंडल है इसके लो पे कौन बैठे हुए, बायर्स बैठे हुए हैं। कैसे मैं आपको बताता हूँ। वैसे मैंने विक्स वाले वीडियो में इसमें डिटेल में बताया था, आप मेरा विक्स वाले वीडियो को जरूर देख सकते हैं मेरे चैनल पे जाकर के, ठीक है ना, तो मैं उसका लिंक दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में। तो ये सेलर का जो सेलर कैसे गए होंगे नीचे, ऐसे ये कैंडल पहले ऐसे यहां से ओपन हुआ हुआ ये कैंडल का ओपनिंग पॉइंट, तो यहां से लेकर पहले यहां तक गए होंगे जहां तक इसका विक्स है। फिर यहां से बायर आना स्टार्ट किया और यहां पे इसको ऐसे जाके क्लोज दिए, तो इसके विक्स पे बैठे हुए हैं बायर्स, विक्स को मिनी लेवल भी कहते हैं, तो बायर बैठे हुए हैं। और नेक्स्ट पे सेलर देखो वीक भी हो गए और इस वीक को ब्रेक भी नहीं कर पाए, यानी कि आप इस बायर बैठे हो तभी तो नेक्स्ट कैंडल को ऐसे नीचे नहीं जाने दिया। अगर ये नीचे से तोड़ देता है इस वीक को, यानी कि यहाँ के बायर्स खत्म हो चुके थे, तो अब ये कंटिन्यूएशन साइन हो जाता, लेकिन ये ब्रेक क्यों नहीं कर पाया, तो कह सकते हैं कि अब यहाँ पे डेंजर है, यहाँ पे बायर आ सकते हैं, तो अब मैं यहाँ पे वेट करूंगा, ठीक है। इस तरीके से आपको मार्केट को समझना पड़ता है। मैं जो यहाँ से एक एक कैंडल को रीड कर रहा हूं, इसको रीड करने के लिए इस तरीके से आपको बहुत सारे टॉपिक्स पढ़ने पड़ते हैं। जैसे आपको मार्केट के स्ट्रक्चर को पढ़ना पड़ता है, आपको पावर को पढ़ना पड़ता है, विक्स को डिटेल में जाना पड़ता है, swing low, swing high, danger zone, target पढ़नी पड़ती है, आरआरसी पढ़ना पड़ता है। ऐसे बहुत सारे टॉपिक पढ़ोगे तब आप जाके इस तरीके से रीड कर पाओगे। और आपको क्या लगता है आप ये सब कैसे पढ़ोगे? केवल आप रिकॉर्डेड वीडियो देखकर नहीं सीख सकते हो, आपको चाहिए प्रॉपर गाइडेंस। सही नॉलेज के साथ सही गाइडेंस मिलेगा तभी आप आगे बढ़ सकते हो किसी भी फील्ड में। जैसे कि मान लो नॉर्मली आपको इंजीनियर बनना या डॉक्टर बनना, तो क्या आप खुद से इंजीनियर बन जाते हो या आप एक सही कॉलेज में जाते हो और टीचर से पढ़ते हो? वैसे इंजीनियरिंग छोड़ो, जब आप सेवेंथ में थे, एट में थे या स्कूल में थे, तो क्या आप बुक खरीद के खुद से पढ़ते थे या आप अपने टीचर से पढ़ते थे? आपको टीचर की गाइडेंस की जरूरत पड़ती थी, उनकी मेंटरशिप की जरूरत पड़ती थी। तो ये तो ट्रेडिंग है, या इसमें तो इतने सारे पैसे हैं, जितना आप इंजीनियरिंग डॉक्टर से लोग कमाते हो उससे आप कई गुना ट्रेडिंग से कमा सकते हो। तो आप कैसे सोच लेते हो कि आप अगर किसी के पास गए हो कोर्स लेने और कोई आपको बदले में वीडियो दे दिया, रिकॉर्डेड वीडियो दे दिया, दस रिकॉर्डेड वीडियो पकड़ा गया, पकड़ा दिया आपको, तो आप ये कैसे मान लेते हो कि आप केवल वो दस वीडियो देख करके आप ट्रेडर बन जाओगे बिना उसके गाइडेंस के?
और फिर आपके बोलते हैं कि यार मेरे साथ स्कैम हो गया, उसने मेरे इतने पैसे ले लिए और मुझे कुछ सिखाई भी नहीं। आप स्कैम इसलिए होते हो कि आप होना, खुद आप स्कैम होना चाहते हो, इसलिए लोग आपके साथ स्कैम कर देते हैं। अगर आप अपना दिमाग लगाओ, आप क्वेश्चनिंग करो कि आप कैसे केवल 10 वीडियो देखकर ट्रेडर बन जाओगे, तो आपके साथ कोई स्कैम कर ही नहीं पाएगा। आपको सही नॉलेज और सही गाइडेंस चाहिए। सही नॉलेज तभी तो आप सीख पाओगे जब वो आपको सही कोई गाइड करे कि इस नॉलेज को इस तरीके से यूज करना है। लेकिन आप लोग बस रिकॉर्डेड कोर्स ले लेते हो और सोचते हो ट्रेडर बन जाएंगे हम। और कुछ लोग तो कोर्स छोड़ो, वो लोग तो सोचते हैं कि मैं यूट्यूब का वीडियो देख के ही कुछ स्ट्रेटेजी सीख के ही मैं ट्रेडर बन जाऊंगा। मुझे समझ नहीं आता मैं क्या बोलूं लोगों को कि भाई अगर आपको दिख रहा है इस फील्ड में इतना पैसा है तो आपको क्या लगता है आप इतना इजीली सीख जाओगे? टाइम तो देना पड़ेगा ना, प्रॉपर गाइडेंस चाहिए, सही लर्निंग चाहिए, उसके साथ आपको गाइडेंस चाहिए। जब आप सीखोगे तो आपको हजार तरीके के डाउट्स आएंगे, तो उन डाउट्स को सॉल्व कौन करेगा? एक मेंटर चाहिए आपको डाउट को सॉल्व करने के लिए, आपको गाइड करने के लिए, आपको रास्ता दिखाने के लिए, तब जाके आप ट्रेडर बन सकते हो। नहीं तो आप ऐसे ही रह जाओगे इधर उधर में, इंडिकेटर और स्ट्रेटेजी देखते रह जाओ, कुछ होने वाला है नहीं। ठीक है, तो अगर सीरियस हो तो सीखने में इन्वेस्ट करो, सीखो। दो महीना का, दो महीने अच्छे से सीखो, क्योंकि हमारा कोर्स टोटल दो महीने का चलता है और दो महीने में मैं सबको प्रॉमिस करता हूं कि दो महीने में आप ट्रेडर बन के निकलोगे, क्योंकि हम लोग प्रॉपर गाइडेंस देते हैं, लाइव जूम पे क्लास देते हैं, आपको रिकॉर्डिंग भी देते हैं, लेकिन आपको लाइव जूम पे देते हैं, आपको प्लस गाइडेंस देते हैं, आपके एक एक डाउट्स को सॉल्व करते हैं। इसलिए मैं अपना व्हाट्सअप का नंबर देता हूं, मैं कोई टेलीग्राम नहीं देता हूं, मैं अपना व्हाट्सअप इसलिए देता हूं ताकि लोग मुझसे पर्सनली जुड़ सके और मैं उन्हें गाइड कर सकूं। तो अगर आप सीखना चाहते हो तो आप मेरे व्हाट्सअप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे मान हमारा बन गया लोअर लो और यहाँ पे सेलर कंटिन्यूअसली तीन कैंडल में वीक हुए हैं, तो यहाँ पे मैं वेट किया। अब यहाँ पे देखो एक बायर्स कैंडल आए, ठीक है, लेकिन ये क्या है, ये माइनर वेव है, माइनर छोटा वेव है, मतलब ये लोअर हाई वाला वेव है। तो माइनर वेव में ऐसे ट्रेड मत कर देना कि एक कैंडल आ गया इंगल्फिंग दे दिया तो नेक्स्ट पे ले लिए। माइनर वेव ऐसा वेव है अगर मान लो यहाँ से मार्केट को और नीचे आना, नेक्स्ट पे ये आराम से इसको इनगल्फिंग कर देगा मार्केट इसको, क्योंकि मेजर पावर डाउन में है, नेक्स्ट पे आराम से इसको इनगल्फ करेगा और फिर नीचे चल जाएगा। तो माइनर में हमेशा जब तक कंफर्मेशन ना मिले तब तक ट्रेड नहीं करना है। अब एक स्ट्रॉन्ग बायर कैंडल आया, अब एक स्ट्रॉन्ग बायर कैंडल आए, तो इस कैंडल के बाद लोग इजीली अप की ट्रेड कर देंगे, क्योंकि देखेंगे यार सेलर वीक है, स्ट्रॉन्ग ये बायर कैंडल आए, अगेन स्ट्रॉन्ग बायर आया, लोग कर देंगे इजीली अप की ट्रेड। बट हम नहीं करेंगे क्योंकि हमारे पास रियल नॉलेज है। यहां पे हमारी बैठ रही है सेंटर लाइन, सेंटर लाइन देखो काफी डीप टॉपिक है, वो सब हम लोग अपने एडवांस कोर्स में बताते हैं। ये सब क्या होता है, ये टारगेट होता है। ये जो लोअर हाई है इसकी काफी तरीके की टारगेट होती है। लोअर हाई है कहां तक जाता है ये भी आपको सीखना पड़ता है। आप सीखोगे तभी तो आप कर पाओगे ट्रेडिंग। तो ये लोअर हाई का यहाँ पे टारगेट था सेंटर लाइन, ठीक है। तो यहाँ पे सेंटर लाइन बैठ रहा है, लोअर हाई का वही टारगेट है। बायर्स कितने भी स्ट्रांग हो जाए, कुछ भी हो जाए, अब यही टारगेट है, तो इससे ऊपर कैसे जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे टारगेट बैठ रहा है माइनर वेव का, तो टारगेट खत्म, तो अब कुछ भी कर लो, अब कैसे ट्रेड कर देंगे जब हमको पता है कि माइनर वेव को यहीं तक ही जाना है, हमको पहले से पता है कि ये टारगेट है, तो खत्म। अब नेक्स्ट हम कैसे कंटिन्यू को सोच लें। तो यहाँ पे बैठ रहा है हमारा सेंटर लाइन, इसलिए हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट पे ट्रेड नहीं करेंगे। अब मेरा एक्सपेक्टेशन क्या है, यहां से ऐसे बना लोअर लो, ये बना लोअर हाई सेंटर लाइन तक, अब यहां से मार्केट को अगेन लोअर लो जाना चाहिए, ये है मेरा एक्सपेक्टेशन, ठीक है। अब यहां से देखो एक रेड कैंडल आया, स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल, लेकिन हम वेट करेंगे क्योंकि बायर्स से अभी भी रेड कैंडल वीक है। नेक्स्ट पे अगेन रेड कैंडल आया, ये खुद से भी वीक हो गया, बायर से तो वीक है ही, तो अभी भी मुझे कोई कंफर्मेशन नहीं मिली डाउन की। हाँ, अगर नेक्स्ट पे ये खुद से स्ट्रॉन्ग हो जाता, अगर ये खुद से स्ट्रॉन्ग हो जाता ये कैंडल, और इस लेवल में अगर गैप रहता तो मैं ट्रेड करता, क्योंकि मेरा एक्सपेक्टेशन भी है लोअर लो लोअर हाई, यहां से लोअर लो बनने की। और अगर सेलर स्ट्रांग हो जाते स्ट्रांग खुद से, तो ये कंफर्म मुझे करता नीचे जाने वाला है मार्केट, लेकिन ये वीक हुआ खुद से। नेक्स्ट पे अगेन सेलर आए, इस बार स्ट्रांग हुए खुद से, लेकिन इन्होंने एक लेवल को ब्रेक, लेवल पे क्लोज दिया है, तो लेवल पे वेट करेंगे। लेवल पर रिवर्स की ट्रेड नहीं कर सकते क्योंकि स्ट्रक्चर क्या कह रहा है, ऐसे आप लोग बचोगे। अभी आप लोग को एक चीज और मैं और बताता हूं, एक चीज और, काफी लोग यूट्यूब पे फैलाए हुए मैजिक भी, ये देखो मैजिक भी, ये सब मैजिक भी क्या अब आपको दिखाता हूं आपके सामने आज। क्या ये वी बन रहा है, वी बन रहा है, यहाँ पे वी बन रहा है, <clears throat> इस लेवल पे क्लोज दिया, तो इस पे तो हमें अब की ट्रेड जानी चाहिए क्योंकि यहाँ पे वी बन रहा है। बट क्या यहाँ पे हमारा लॉस होता? बिल्कुल लॉस होता, क्योंकि स्ट्रक्चर क्या कह रहा है, ऐसे बन रहा है लोअर लो, ये बन रहा है लोअर हाई। तो अब इस मार्केट को नीचे जाना है लोअर लो बनाने, और लोअर लो कब बनेगा, जब वो इस लेवल को ब्रेक करेगा तभी तो लोअर लो बनेगा। तो ऐसे स्ट्रक्चर के खिलाफ जब वी बने तो वहां पे लॉस होती है। कौन सा वी काम करता है ये भी सीखना पड़ता है, ऐसा नहीं कि रट ली कि जहां वी बन रहा है कर दिए ट्रेड, क्या पता नहीं क्या चल रहा है यहाँ पे, वी बना मैजिक वी ट्रेड लो। मैजिक वी भी हर जगह नहीं काम करता, वो स्ट्रक्चर को यूज करना पड़ता है वहां पे। इसी, इस, इसी चार्ट में एग्जांपल भी है जो, जो मैजिक भी काम करता है वो मैं आपको दिखाऊंगा।
समझ रहे हो? तो यहाँ पे मार्केट को तो इसको तो तोड़ना था ही, तभी तो लोअर लो बनता। तो यहाँ पे कैसे हम लोग मैजिक वी पे ट्रेड ले ले? तो जो ये सब सिखा रहे हैं मैजिक वी पता नहीं क्या क्या, तो पहले वो भी बताएं कहाँ पे काम करता है कहाँ पे नहीं, कहाँ से बताएंगे? उनको खुद भी स्ट्रक्चर का नॉलेज नहीं है तो कहाँ से आपको बता देंगे, बस रट लिए एक पैटर्न। तो देखो यहाँ पे क्लोज दिया, हम ट्रेड क्यों नहीं लेंगे, हमको पता था ये लेवल को ब्रेक करेगा, सिंपल है, हम यहाँ पे ट्रेड नहीं करेंगे, ठीक है। लेकिन कई लोग तो हम देखते हैं बस बस लेवल होना चाहिए, बस लेवल लगा लिए, बस रिवर्स ले लिए, अता पता है नहीं कि स्ट्रक्चर क्या है, पावर क्या है, कुछ नॉलेज नहीं है कि माइनर वेव क्या है, मेजर वेव क्या है, स्ट्रक्चर क्या है, टारगेट क्या है, कुछ नहीं पता, बस लेवल लगाए रिवर्स। वाह, ये ट्रेडिंग है। अब अगेन, अब यहां पे देखो, अब देखो सेलर वीक हो गए, अब देखो ये सेलर क्या कितना वीक हो गया, बायर ने अभी तक अपना वीकनेस नहीं दिखाया है। समझो मार्केट को समझो, अब अगर इसको लोअर लो बनाने जाना है तो बायर ने अपना वीकनेस नहीं दिखाया है, प्लस सेलर यहां पे वीक हो गए, तो अगर इसको नीचे आना है तो कम से कम बायर अपना वीकनेस तो दिखा दे। वीकनेस अगर ये नहीं दिखा रहा तो कम से कम कम से कम सेलर अपने पावर को बढ़ा लो, पावर को बढ़ा दो। तो अब उल्टा हो गया, उल्टा सेलर ने वीकनेस दिखा दिया और बायर ने अभी तक अपना वीकनेस दिखाया नहीं है। तो यहां पे मुझे कोई कंफर्म नहीं मिल रही डाउन की ट्रेड की, डाउन जाने की, और अब की तो लेंगे ही नहीं क्योंकि मेरा एक्सपेक्टेशन है लोअर लो बनने का। अब नेक्स्ट पे देखो बायर कैंडल है और बायर ने यहाँ पे अब हल्का सा वीकनेस दिखाया, ये बायर को मिला, खुद से मिला, बायर वीक हुए, लेकिन बायर अभी भी सेलर से स्ट्रांग है, प्लस इस बायर ने लो भी नहीं बनाया। जैसे कि इस कैंडल ने लो बनाया था तो ये मुझे शो कर रहा था कि अब मार्केट को ग्रीन सिग्नल मिल गया नीचे आने के लिए, इसने लो भी नहीं बनाया तो ये लो नहीं बनाया, तो ये मुझे क्या कहना चाह रहा है कि इस कैंडल में सेलर आई ही नहीं, क्योंकि देखो इस कैंडल में सेलर ने यहां तक ट्राई किया था इस कैंडल में, और इस कैंडल ने इससे नीचे लो बनाया नहीं, यानी कि इस कैंडल में जितना सेलर ने यहां तक ट्राई किया इस कैंडल में तो सेलर ने ट्राई ही नहीं किया, यानी कि बायर ने वीकनेस तो दिखाया लेकिन सेलर अभी इंटरेस्टेड ही नहीं है नीचे जाने में, क्योंकि सेलर देखो यहाँ पे ऑलरेडी वीक हो चुके हैं, इसलिए इसलिए सेलर ने यहाँ इसमें इंटरेस्ट ही नहीं दिखाया। यानी कि बायर देखो यहाँ पे सेलर वीक हो गए थे और यहाँ पे बायर काफी स्ट्रांग थे, तो एक केस तो हो सकता था यहाँ से बायर स्ट्रांग हो जाते हैं और मार्केट को ऊपर ले जाते हैं। दूसरा केस क्या होता, फिर से सेलर ही स्ट्रांग आ जाते और मार्केट को नीचे ले जाते। लेकिन तीसरा यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे बायर उल्टा वीक हो गए खुद से और सेलर ने भी इंटरेस्ट नहीं दिखाया, तो यहाँ पे ना ही बायर इंटरेस्ट मुझे नजर आ रहा है ना ही मुझे सेलर का इंटरेस्ट नजर आ रहा है। तो यहाँ पे वेट करो कंफर्मेशन का, अगर नेक्स्ट मार्केट ऊपर जाता है, जब भी कंफ्यूज हो ना वेट कर लो, तो मार्केट यानी कि ऊपर की तरफ जाएगा, और अगर नेक्स्ट में मार्केट ऐसे नीचे की तरफ आता है तो यानी कि मार्केट नीचे की तरफ जाएगा। और जैसा मैंने सोचा था नेक्स्ट पे सेलर आ गए, सेलर कैंडल आ गया नेक्स्ट पे, खुद से भी स्ट्रांग होके बायर से भी स्ट्रांग होके, प्लस मेरा स्ट्रक्चर क्या कह रहा है, ऐसे बना लोअर लो, ये बना लोअर हाई, अब ये बनने जाएगा लोअर लो।
सारा साइन मुझे दे रहा है लोअर लो बनने की, तो अब मैं इस पे ट्रेड करूंगा। इसको कहते हैं प्रॉपर लॉजिक और सही तरीके से ट्रेड करना। नेक्स्ट पे देखो, ये नेक्स्ट पे देखो सेलर का बॉडी इंक्रीज हुआ है, मिलाओ सेलर, सेलर कंटिन्यूअसली तीन कैंडल में इंक्रीज हुए हैं। देखो तीनों कैंडल, इसको देखो, इसको देखो, इसको देखो, क्या सेलर कंटिन्यूअसली तीन कैंडल में इंक्रीज हुए हैं? अगर कंटिन्यूअसली तीन कैंडल में इंक्रीज होता है समझ लो पावर जबरदस्त इंक्रीज हो रहा है। ये तीन कैंडल इंक्रीज, तीन कैंडल डिक्रीज, पावर क्लास में लोग बताते हैं। ये सब बहुत ही ज्यादा डीप टॉपिक है। तो अब मैं नेक्स्ट पे फिर मैं अगेन ट्रेड करूंगा। तो ये मेरा पहला ट्रेड हो गया और तीन कैंडल में कंटिन्यूअसली इंक्रीज हुआ, तो यहाँ पे इस पे भी लूंगा। अगेन सेलर का बॉडी इंक्रीज कंटिन्यूअसली चार कैंडल में बॉडी इंक्रीज, तो अगर यहाँ पे कोई लेवल नहीं है तो नेक्स्ट पे मैं अगेन ट्रेड करूंगा। समझ आ रहा है? तो इस तरीके से हमें ट्रेड करना होता है। आपको एकदम सही अपॉर्चुनिटी का वेट करके ट्रेड करना है। क्लियर है? अब देखो मैं हटा देता हूं मैं बॉक्स को। सेलर देखो कितने वीक हो गए हैं। मार्केट का स्ट्रक्चर क्या है? लोअर लो, लोअर हाई, फिर यहां से लोअर लो। अब लोअर लो ऑलरेडी बन गया। सेलर देखो कितने वीक हो गए, खुद से भी वीक प्लस बायर से भी वीक। अब तो भाई लेवल हो ना हो, अब तो नीचे, अब तो डाउन जा ही नहीं सकते, अब तो कोई कुछ नहीं जा सकते अब, क्योंकि पावर ही कह दिया ना मत जाओ नीचे। और अगर लेवल है तब तो भाई सोने पे सुहागा, तब तो भाई कोई चांस ही नहीं है। अब मैं यहाँ पे वेट करूंगा। तो इस तरीके से आपको कैंडल ही बता देता कि आपको कहाँ पे वेट करना है और कहाँ पे जाना है। यहाँ पे मेरा तीन कंटिन्यूएशन कैंडल था और यहाँ भी मेरा तीन कंटिन्यूएशन कैंडल है, ठीक है। अब यहाँ पे एक बायर कैंडल आए और इस बायर ने आप देखोगे तो कोई लो नहीं बनाया, तो ये बायर क्या कह रहा, लेकिन बायर वीक हुए हैं, सेलर से स्ट्रॉन्ग लेकिन वीक है। तो ये बायर क्या कहना चाह रहा है कि बायर वीक है लेकिन बायर ने लो भी नहीं बनाया, तो इसका लो क्या कहना चाह रहा है कि सेलर भी इंटरेस्टेड नहीं है। तो, तो जब भी ऐसा हो तो हम क्या बोलते हैं, एक कंफर्मेशन का वेट कर लो। अगर नेक्स्ट पे सेलर इनगल्फ करते हैं तो यानी कि मार्केट और नीचे जाएगा, और अगर नेक्स्ट पे बायर स्ट्रांग होकर के आते तो यानी कि मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। तो देखो नेक्स्ट बायर स्ट्रांग होकर के आए, सेलर काफी वीक हो चुके हैं। तो अब देखो, अब मैं इस पे ट्रेड करूंगा माइनर में। तो माइनर में इस तरीके से प्रॉपर कंफर्मेशन के साथ ट्रेड करो। अब यहां पे हमारा बैठ रहा है एक सेंटर लाइन, इस कैंडल ने सेंटर लाइन यानी कि अपने टारगेट को ब्रेक किया है। तो सेंटर लाइन जब भी ब्रेक हो या सेंटर लाइन पे जब भी क्लोज दो, हमें वेट करना पड़ता है। ये सब हम लोग सेंटर लाइन की क्लास में पढ़ाते हैं, ठीक है। तो अब मैं वेट करूंगा। अब एक ये रेड कैंडल आया, लेकिन ये रेड कैंडल मुझे अभी भी उतना स्ट्रांग नहीं दिख रहा है। तो अब हम यहां पे क्या करेंगे, वेट करेंगे। चांसेस क्या है, मेरा एक्सपेक्टेशन क्या है, ऐसे जाना है lower low, lower high, lower low, lower high, lower high यहां से, और फिर यहां से जाना है लोअर लो बनने। ये है मेरा एक्सपेक्टेशन, ठीक है।
तो देखते क्या होता है। नेक्स्ट पे देखो अगेन बायर आए लो बनाकर, लो बनाकर प्लस इसको ब्रेक नहीं किया, यहीं पे क्लोज दिए हैं। तो ये मुझे क्या कहना चाह रहा है कि ये बायर यहाँ पे, पहले देखो बायर इतने स्ट्रांग थे, लेकिन बायर को देखो, इसको इसको देखो, बायर खुद से वीक हुए, प्लस बायर को सेलर से मिला, बायर सेलर से भी वीक हुए, यानी कि बायर अब खुद सेलर से कहना चाहते कि भाई सेलर तुम जाओ यहां से अब लोअर लो बनाने के लिए, मेरा काम हो गया, तुम अब जा सकते हो लोअर लो, ये सेलर को कहना चाह रहा है। ठीक है, तो हम लोग अब यहाँ पे नेक्स्ट कैंडल का वेट करते हैं। अगर नेक्स्ट पे मुझे ऐसे एक रेड कैंडल मिलता है तो मैं इजीली डाउन की ट्रेड करूंगा, लेकिन नेक्स्ट पे अगेन ग्रीन कैंडल कैसे आ गए ये तो मुझे समझ ही नहीं आ रहा। यहां पे सेलर को आना था लेकिन ग्रीन कैंडल आ गए, यानी कि सेलर बायर ने ग्रीन सिग्नल दे भी दिया जाने के लिए, लेकिन सेलर ही अब तैयार नहीं है नीचे जाने के लिए, इसलिए बायर के इस कैंडल को आना पड़ा। लेकिन मैं नेक्स्ट पे अप की ट्रेड क्यों नहीं करूं कि इस कैंडल का लो बना हुआ है, यानी कि सेलर इंटरेस्टेड है, प्लस इसने इस कैंडल इस वाले लेवल को ब्रेक किया है, तो यहां पे वेट करना पड़ेगा। अब नेक्स्ट पे देखो सेलर कैंडल आए, तो यहां पे अगेन मुझे मार्केट अब कंफ्यूज कर रहा है, क्योंकि इस सेलर कैंडल ने हाई भी नहीं बनाया जो मुझे कहे कि बायर इंटरेस्टेड है, प्लस ये सेलर कैंडल आए लगभग खुद जित, जितना पहले थे उतना ही अभी भी है उनके साइड में। तो यहाँ पे मुझे कुछ पता नहीं चल रहा कि मैं यहाँ पे क्या करूं, कुछ पता नहीं चल रहा, मार्केट यहाँ पे मुझे टोटली कंफ्यूज कर रहा है। तो मुझे जब तक फुल कंफर्मेशन और फुल फुल कॉन्फिडेंस नहीं होगा तब तक मैं ट्रेड नहीं करूंगा। ठीक है, तो देखो यहाँ पे सेलर आ गए। अब देखो मार्केट को जाना था ऐसे lower low lower high lower low, यहां से ही इसको जाना था नीचे, लेकिन ये ऑलरेडी यहां तक जा चुके हैं। तो देखते हैं आगे क्या होता है। अब नेक्स्ट पे अगेन बायर आए, अगेन बायर कैंडल आए, और इसको अगर नेक्स्ट पे बायर, तो यहां पे देखो पहले इस कैंडल मुझे कंफर्म, मुझे ये कंफ्यूज किया देखो किसने हाई भी नहीं बनाया जो मुझे बताया कि बायर इंटरेस्टेड है, प्लस सेलर ऐसा भी नहीं कि बहुत ज्यादा स्ट्रांग होकर आ रहे, अभी भी बायर से वीक है, तो मुझे यहाँ पे सेलर और बायर किसी का भी कंफर्मेशन नहीं मिल रहा है। तो अगर नेक्स्ट पे अगेंस्ट तो ये फिर कंफ्यूज करें, तो हम जब भी कंफ्यूज करें हम क्या बताते हैं, कंफर्मेशन का वेट करो। अगर नेक्स्ट पे सेलर आते हैं, अगर नेक्स्ट पे सेलर आते तो मैं डाउन के लिए सोचता, और अगर नेक्स्ट पे बायर इसको इनगल्फ कर देते हैं तो मैं नेक्स्ट पे अप की सोचूंगा। तो इसने इसे इनगल्फ कर दिया है, इसने इसे इनगल्फ कर दिया, तो मैं यहाँ इसको ना हल्का सा इनगल्फ किया। एक मिनट हम लाइन ड्रॉ करके आपको दिखाते हैं। यहाँ पे देखोगे तो लाइन बैठ रहा है, एक मिनट, यहाँ पे इसने इसको हल्का सा देखो इनगल्फ कर दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, हल्का सा इस बॉडी लेवल के नीचे आने पे इस पे ट्रेड कर देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरा ट्रेड, क्योंकि अब बायर ने इसको इनगल्फ कर दिया, यानी कि ये मुझे कंफर्म करा कि मार्केट अब ऊपर जाना चाह रही है। अब देखो, अब यहाँ पे स्ट्रक्चर को ध्यान से देखना कि मैं आपको काफी ज्यादा नॉलेज देने वाला हूं आज, तो इसको ध्यान से आप समझना। ऐसे बन रहा था lower low, lower high, lower low, structure जाना था ऐसे, लेकिन ये सीधा पहुंच गया कहां तक, लास्ट लोअर हाई तक। जब भी ऐसा हो तो अब चांस है यहां से ट्रेंड चेंज होने का। अब स्ट्रक्चर अगर यहां तक पहुंच गया, अब चांस है मार्केट ऐसे ही आएगा और यहां से ऊपर जाएगा। ये ऐसा नहीं कि यहाँ पे बना होता इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। आप मेरा लास्ट Live trading का वीडियो देख सकते हो, उसमें मैंने इसी टाइप से पहले ही प्रेडिक्ट कर दिया था कि मार्केट का स्ट्रक्चर चेंज होने वाला है, और जो मैंने प्रेडिक्ट किया था मार्केट ने वही किया था, ठीक है। तो ये सब स्ट्रक्चर का नॉलेज होता है, पहले रीड कर लोगे मार्केट को। अगर आपने रीड कर लिया कि मार्केट अब कहां से जाएगा, कहां तक जाएगा, तो बहुत आसान हो जाता है। लेकिन ये सब सीखना पड़ता है, इसके लिए प्रैक्टिस करनी पड़ती है, गाइडेंस लेनी पड़ती है, ठीक है। और ये जो मार्केट ऐसे यहां तक आएगा और यहां से नीचे आएगा, ये नीचे भी कहां तक आएगा वो मैं आपको बता देता हूं, वो आएंगे यहां तक, ठीक है। यहां तक मार्केट आएगा और यहां से नीचे जाएगा, ऊपर जाने वाला है, क्योंकि क्योंकि देखो लोअर हाई को जाना था यहां तक और यहां से लोअर हाई को नीचे आना था, लेकिन लोअर हाई सीधे चल गया लास्ट लोअर हाई तक। जब भी ऐसा हो तो स्ट्रक्चर चेंज हो सकता है, ऐसे यहां पे आएगा, यहां तक जाएगा, इस वाले शोल्डर तक आएगा और तभी बनता है हेड एंड शोल्डर पैटर्न। लीजिए, मैंने आपको आज हेड एंड शोल्डर पैटर्न का लॉजिक भी बता दिया है। अब ऐसे अगर गया, यहां से अगर ये ऊपर जाएगा तो यहाँ पे बन गया, ये हो गया हमारा हेड, हेड, ये दोनों हो गया हमारा शोल्डर, ये डाउन ट्रेंड का हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन गया। आज मैंने आपको लॉजिक भी बता दिया है, तो समझ में आया। प्राइस एक्शन से हर चीज निकल जाता है, तो आपको रटने का जरूरत नहीं। जब प्राइस एक्शन सीखोगे ना, सही नॉलेज लोगे, तो जितना head and shoulder pattern, M pattern, W pattern, magic V जो भी है ना, सब प्राइस एक्शन से ही निकल जाता है। तो रियल नॉलेज लो, अच्छे से सीखो, ठीक है। अब यहाँ पे सेलर कैंडल लास्ट ये लोअर हाई तक पहुंच चुके हैं। अब एक बायर कैंडल आया, ठीक है। अब बायर कैंडल आया तो अब मैं यहाँ पे वेट करूंगा। अब यहाँ पे अगेन एक सेलर कैंडल आए, अगेन एक सेलर आया, अब एक वीक सेलर कैंडल आया, अब एक वीक सेलर आया, तो अभी मुझे कोई कंफर्मेशन नहीं है, मैं यहाँ पे केवल वेट करूंगा। स्ट्रक्चर, क्योंकि अब ये देखो मेरे हिसाब से मुझे अब स्ट्रक्चर नहीं समझ आ रहा है, मेरे हिसाब से स्ट्रक्चर को जाना था यहां से यहां तक, स्ट्रक्चर चल गया यहां तक। तो अब हमको जब तक कंफर्म ना हो जाए कि स्ट्रक्चर क्या होने वाला है, अगर यहां से अगर रिवर्स करता तो यानी कि स्ट्रक्चर अप के लिए जाएगा, और अगर ये नीचे चल जाता फिर से तो यानी कि डाउन ही कंटिन्यू रहेगा। तो मैं बस उसी का वेट कर रहे हैं हम।
अब जैसे ही इस डाउन रेड के बाद एक स्ट्रॉन्ग रेड इस वाले शोल्डर पे क्लोज देता है, ये जो शोल्डर है, तो ये मुझे कंफर्म कर दिया कि यहां पे हम रिवर्स की ट्रेड कर सकते हैं, क्योंकि जब भी वीक के बाद स्ट्रॉन्ग कैंडल लेवल पे क्लोज दो तो उसको हम लोग कहते हैं विनिंग कैंडल, इसको एग्जॉशन कैंडल भी कहते हैं। इस पे हमारा एक डिटेल क्लास है, इसमें हम लोग आपको पूरा अच्छे से सिखाते हैं। इसमें हम लोग आपको winning candle, queen candle, pocket खाली कैंडल, ये सब बहुत सारे कैंडल जो मार्केट में बनते हैं और ये सब आपको बचाते भी प्लस ट्रेड भी दिलाते हैं। तो यहाँ पे बन रहा हमारा एग्जॉशन कैंडल, तो ये एग्जॉशन कैंडल वो भी एग्जैक्ट इस शोल्डर पे, प्लस मेरा स्ट्रक्चर भी यही कह रहा है कि अब मार्केट, क्योंकि हद मार्केट को जाना था यहां से, लेकिन बायर हद से ज्यादा मूव करके सीधे पहुंच गए यहां तक, तो अब स्ट्रक्चर भी कह रहा है कि मार्केट को यहां से ही ऊपर जाना है इसी शोल्डर से, प्लस यहां पे ये विन वीक के बाद एक स्ट्रॉन्ग कैंडल क्लोज भी दे रहा है या एग्जॉशन भी शो कर रहा है, तो यहां पे हम लेंगे रिवर्स की ट्रेड। और मैं सच बताऊं, नॉर्मली लोग यहाँ पे डाउन की ट्रेड करते हैं, वो बोलते हैं देखो मेजर डाउन है, मेजर तो डाउन ही है, उनको तो स्ट्रक्चर का नॉलेज है नहीं, मेजर डाउन है, सेलर स्ट्रांग हो गए, कुछ नहीं है तो यहाँ पे कर दो भाई डाउन की ट्रेड। लोग यहाँ पे यही करते हैं, लेकिन मेजर से मतलब नहीं है। आप यहाँ पे binary trading कर रहे हो एक एक मिनट की, तो मेजर डाउन है लेकिन स्ट्रक्चर क्या है, स्ट्रक्चर अब अप की होने वाली, तो आपको स्ट्रक्चर का नॉलेज होना ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आपको एक मिनट पे ट्रेड करनी है तो आपको और डीप नॉलेज, डीपली आपको मार्केट को समझना है कि मार्केट किस तरफ मूव कर रहा है, ठीक है। तो इस पे मैं अप की ट्रेड कर देता। अब देखो इस कैंडल ने अगर ये ग्रीन कैंडल इसको इनगल्फ कर देता तो मैं नेक्स्ट पे अगेन अप की ट्रेड करता, क्योंकि अब यहां से मेरा एक्सपेक्टेशन है यहां से हायर हाई बनने की, कुछ इस तरीके से। देखो इस तरीके से स्ट्रक्चर होगा, पहले ऐसे लोअर लो लोअर हाई बना, अगेन लोअर लो, फिर ये सीधा यहां तक पहुंच गया, तो अब स्ट्रक्चर होगा ऐसे, फिर ऊपर जाके ऐसे हायर हाई हायर लो की होगी। समझ आ रही है? इस तरीके से आपको समझना है मार्केट को। तो हम यहाँ पे वेट करेंगे। अब जैसा ही बायर अगेन स्ट्रांग हो, लेकिन ये इस लेवल पे, तो मैं यहाँ पे वेट करूंगा, ठीक है, यहाँ पे हम वेट करेंगे। अब देखो बायर्स यहाँ पे वीक हो गए इस लेवल पे। अब लोग क्या करते, लोग नेक्स्ट पे करते डाउन की ट्रेड करते या नहीं करते आप बताओ, आप करते या नहीं करते? जो वीडियो देख रहे हो कमेंट में जरूर बताना मैं करते या नहीं। पहले आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि आप क्या गलती कर रहे हो, तभी आप वो गलती सुधार कर सकते हो। लेकिन आपके पास अगर सही स्ट्रक्चर का नॉलेज होता ना तो आप कभी नहीं करते। हाँ वो जरूर करते जो केवल लेवल लगा के ट्रेड करते हैं। तो बन क्या रहा है, lower low lower high lower low. अब सीधा ये पहुंच गया लोअर हाई पे, ठीक है। अब अब मेरा कह रहा है, मेरा स्ट्रक्चर क्या कह रहा है, मार्केट को यहां से जाना है हायर हाई बनाने। तो अब इसको अगर हायर हाई बनाना है तो क्या ये इस लेवल को ब्रेक करेगा या नहीं करेगा? बिल्कुल करेगा।
समझ आ रहा है? बिल्कुल ये इसको ब्रेक कर लेगा। अब ये इसको ब्रेक इजीली करेगा। तो ये जो वी है ना, ये यहाँ पे मैजिक वी लोग काम नहीं किया, यहाँ पे मैजिक वी बन रहा है, ये वीकनेस भी दिखा दिया लेवल पे, क्या यहाँ पे काम किया? नहीं काम किया, ठीक है। तो कौन सा मैजिक भी काम करता है, कौन सा, वैसे हमने मैजिक भी ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, लेकिन एक और अगर आपको एक और वीडियो चाहिए उस मैजिक वी पे कौन सा मैजिक भी काम करता है और कौन सा नहीं करता है। देखो कौन सा मैजिक वी पे सही बता तो मैजिक वी ये सब तो मैंने यूट्यूब पे ही देखा है, मैं ऑलरेडी उस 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 कॉन्सेप्ट का जानता था, लेकिन मैं प्राइस एक्शन के नाम से जानता था। प्राइस एक्शन में कॉन्सेप्ट आता है, इसी स्ट्रक्चर चेंज में वो कॉन्सेप्ट आता है, और मैं उस पर काफी सारे ट्रेड विन भी करता था। लेकिन मैंने देखा यार यूट्यूब पे एक मैजिक भी चल रहा है, तो कौन सा मैजिक भी काम करता है, अगर आप उसको स्ट्रक्चर के साथ देखोगे तो जो मैजिक भी काम करता है, अगर आप उसको स्ट्रक्चर के साथ मिलाओगे तो वो 90 से 95% विन करता है। लेकिन अगर आप ऐसे हर जगह जहां वी बन रहा है वहां पे आप करोगे तो आपको वो लॉस ही हो। यहाँ पे देखो लॉस हो जाता है आपका मैजिक वी, तो बट यहाँ मैं क्यों नहीं करता, मुझे पता है ये इसको ब्रेक करेगा तभी तो हायर हाई बनेगा, इसलिए इसको ब्रेक करना है, तो मैं क्यों यहाँ पे ट्रेड करूंगा। लेकिन लोग कर देंगे, कोई लोग को नॉलेज नहीं, बस पैटर्न रट लिए मैजिक वी। तो अगर आप डेडिकेटेड वीडियो ही चाहते हो मैजिक वी पे कि कौन सा काम करता है कौन सा नहीं, तो मैं उस पर एक वीडियो जरूर लाऊंगा, लेकिन कमेंट में जरूर बोलना। तो अब वीक कैंडल आया तो मैं यहाँ पे वेट करूंगा, सिंपल है। अब बायर स्ट्रांग हुए, लेकिन इसने इस लेवल को ब्रेक किया, तो जब भी ऊपर से वीक कैंडल का स्ट्रॉन्ग कैंडल ने ब्रेक किया है तो अब तो हमें और वेट करना है, क्योंकि ये एग्जॉशन भी हो सकता है। मैंने बताया था ना वीक का स्ट्रॉन्ग एग्जॉशन। अब एक सेलर कैंडल आया इस लेवल को रिट्रेस करने, प्लस वीक के अंदर स्ट्रॉन्ग एग्जॉशन भी हो सकता है, तो एक सेलर कैंडल आया तो यहाँ पे वेट करेंगे। अब अगेन एक स्ट्रॉन्ग बायर कैंडल आए, काफी स्ट्रॉन्ग कैंडल है, तो ऐसे कैंडल को मैं जल्दी ट्रेड नहीं करता हूं क्योंकि मुझे ये कैंडल समझ नहीं आता। अगेन एक कैंडल आया, लेकिन बायर को देखो खुद से वीक हुए प्लस सेलर से वीक हुए। अब जैसे ही नेक्स्ट बायर ने अपने बॉडी को इंक्रीज किया कि देखो यहाँ पे बायर खुद से भी वीक हुए, सेलर से भी वीक हुए, प्लस यहाँ पे हमारा अब हायर हाई भी बन चुका है, तो सेलर यहीं पे आ जाते हैं ना, सेलर भाई यहीं पे आ जाते हैं। लेकिन नेक्स्ट पे अगेन बायर क्यों अपने बॉडी को इंक्रीज कर रहे हैं, तो अगर अब यहाँ पे कोई लेवल नहीं है तो मैं इस वाले कैंडल पे ट्रेड करूंगा, इस वाले कैंडल पे। अब नेक्स्ट पे देखो बायर वीक हो गए, प्लस खुद का हाई नहीं ब्रेक पाए, ब्रेक कर पाए, और बायर्स के हाई पे मिनी सेलर बैठे हुए होते हैं, क्योंकि देखो इसका इसका अगर आप बायर का देखो, आप ये बायर का जो कैंडल है ऐसे ऊपर गया होगा, फिर लास्ट में ऐसे आके क्लोज दिया, तो ये हो गया वीक। तो यहाँ पे नीचे रिजेक्ट कौन किया, सेलर ने, तो यहाँ पे कौन बैठे होते हैं, सेलर बैठे होते हैं। मैं विक्स वाले अपने वीडियो में सब डिटेल में बताया हूँ, उस वीडियो को आप जरूर देखना। एक प्लेलिस्ट है हमारी विक्स रीडिंग के नाम से, आप उस प्लेलिस्ट में जाके देख लेना विक्स रीडिंग की वीडियो, दो वीडियो है, दोनों को देख लेना, आपको विक्स करने में बहुत ज्यादा नॉलेज मिल जाएगा। बाकी और डिटेल में सीखना चाहते हो, स्विंग लो स्विंग हाई, ये सब विक्स का ही पार्ट है, तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। वो एक तरह से हमारा मेंटरशिप प्रोग्राम है, इसमें हम लोग आपको प्रॉपर नॉलेज देते हैं जूम पे, प्लस आपको रिकॉर्डेड वीडियो भी देंगे क्लास का, फिर आपको गाइड भी करेंगे, क्योंकि जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आप एक एक क्वेश्चन पूछ सकते हो, क्योंकि हम लोग आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे ऐड करते हैं। उस ग्रुप पे आप एक एक क्वेश्चन हमसे पूछ सकते हो, क्योंकि हम लोग एक क्लास के बाद दो दिन का गैप देते हैं। उस गैप में क्या करना रहता है, आपको जो हम लोग पढ़ाए उसका प्रैक्टिस करना होता है और अपने डाउट्स को क्लियर करना होता है। जब आप अपने डाउट्स को क्लियर करोगे, एक एक क्वेश्चन हमसे करोगे, हमारे गाइडेंस पे चलोगे, तो आप इजिली आगे बढ़ सकोगे। और यही प्रोसेस होता है किसी भी फील्ड में सक्सेस होने का, ठीक है। तो यहां तक मैंने डिस्कस कर दिया। तो अब हम लोग वीडियो काफी लंबी हो गई है तो इसको यहाँ पे ही रहने देते हैं। आई होप आपको इस वीडियो में काफी कुछ सीखने को मिला हो, काफी लर्निंग मिला होगा आपको। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर ये आपको नॉलेजेबल लगी है तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए जो ट्रेडर बनना चाहते हैं। इस चैनल को ग्रो कीजिए, क्योंकि इस पे हम लोग जेन्युइन नॉलेज लाते हैं आपके लिए, ताकि आप बढ़ सको आगे, आप ट्रेडर बन सको। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए कीप लर्निंग, कीप ग्रोइंग।